हालो दोस्तों नमस्कार एक बार फिर से आपका स्वागत है अपने यूटूब चैनल विन्रै की पार्ट साला में आज दोस्तों हम लोग इस वीडियो में उसी exercise को continue करेंगे exercise 2.5 को प्रस नंबर 6 के आगे से और उसके बचे हुए प्रस्नों को लगाने का पयास करेंगे तो सबसे पहले हम लोग यह देख लेते हैं कि इसमें न सरशंकाओं का प्रियोग होगा सबसे पहली है x plus y की घाद 3 है जुकल टू x की घाद 3 plus y की घाद 3 plus 3x y bracket में x plus y आगे वाली है x minus y की घाद 3 बराबर x की घाद 3 minus y की घाद 3 minus 3x y bracket में x minus y दोरों में अंतर इतना है कि उपर plus का चिंद है सबी जे गए नीचे minus का चिंद है तो बिना देर की चलते हैं प्रस्ट में और पहला प्रस्ट नमारा दिया गया है 2x plus 1 की घाद 3 तो इसको जो है कैसे करेंगे सबसे पहले हम इसको पहला प्रस्ट नम लोग इस तरीके से देखेंगे कि हमें exam में किस तरीके से लगाना है ठीक है तो हम लिख लेंगे सरुसमिका x प्लस y की गाथ 3 है जो गल टू x की गाथ 3 प्लस y की गाथ 3 प्लस 3x ब्रैकेट में x प्लस y से तो यह वाली सरुसमिका जब लगेगी तो यहाँ पर x की जगाए पर क्या है 2x और y की जगह पर 1 है ठीक है तो यहां पर हम x की जगह पर 2x लग देंगे और y की जगह पर 1 लग देंगे ठीक है तो यह हमारा हो जाएगा 2x प्लस 1 की घाद 3 बराबर x की जगह पर 2x की घाद 3 प्लस y की जगए पर 1 की घाद 3 प्लस 3 इंटू x की जगए पर 2x इंटू y की जगए पर 1 और x यानि 2x प्लस 1 तो यह हमारा हो जाएगा 2 की घाद 3 x की घाद 3 प्लस 1 की घाद 3 प्लस 3 दूनी 6 कम 6x बैकेट में आ जाएगा 2x प्लस 1 तो ये 2 की घाष 3 हमारा हो जाएगा 2 दूनी 4 दूनी 8x की घाष 3 प्लस 1 की घाष 3 यारी 1 और ये अंदर गणा हो जाएगा तो 6 दूनी 12x की घाष 2 प्लस 6 एकम 6x ठोड़ा सा और अगर हमें इसको क्रम से लिख दें तो ये हमारा यहाँ पे हो जाएगा 8x की घाद 3 प्लस 12x की घाद 2 प्लस 6x और यह एक आखरी में लिख देंगे 1 और यही हमारा आंसर आ जाएगा तो दोस्तों है ना आसान प्रस्ण और अब चलते हैं इसके दूसरे प्रस्ण पर तो दूसरा प्रस्ण हमारा दिया गया है कि 2a-3b की घाद 3 बडावर x की घाद 3 माइनस बावर 3x ब्रैकेट में x माइनस बाई से यहां पर जहां पर x आखरी जगह पर 2a है और y की जगह पर 3b है तो x बलावर 2a और y बलावर 3b लखने पर तो जहां पर x है वहां पर हम लखेंगे 2a बाई की जगह पर 3b तो यह हो जाएगा 2a minus 3b की घाद 3 बराबर x यानि 2a की घाद 3 minus y यानि 3b की घाद 3 minus 3 into x यानि 2a into y यानि 3b bracket में x minus y यानि 2a minus 3b ठीक है हो गया बहुत आसान है के बन सूत में हमें जो भी दिया जाए उसको हमें लिखना है बस अब देखो 2 की घाथ 3, A की घाथ 3, माइनस 3 की घाथ 3, B की घाथ 3, माइनस 3 दूनी 6, 6 ती यहां 18, 18AB और ब्रेकेट में 2A माइनस 3B यहां पर 2 की घाथ 3, 2 दूनी 4, दूनी 8A की घाथ 3, 3 की घाथ 3, यानि 3 का 3 में 3 बार घुणा, 3 ती यह, 9 ती यह, 27B की घाथ 3, माइनस 8 पहले इसका S में घुणा होगा, फिर इसका S में घुणा होगा, तो 18 दूनी 36, A और A हो जाएगा A की घाथ 2, और B एक है, माइनस का घ में होगा तो प्लस हो जाएगा 18 ती है 54 ए और बी का बी में गुड़ा होगा बी की घाद दो यही हमारा आंसर आ गया तो दोस्तों देखा बहुत आसान प्रस्न है और अब हम लोग चलते हैं इसके अगले प्रस्न पर तो अगला प्रस्न हमारा दिया गया है तो यहां पर प्लस चिंदना गया फिरसे हम कौन से सरसमका लगाएंगे प्लस वाली तो सरसमका x प्लस buy की घाद 3 प्लस buy की घाद 3 प्लस lend की घाद 3 ऐखेत में 10. एक, तो हम लोग लिख देते हैं x यानि 3 बटे 2x plus y यानि 1 की thoroughly थीच है, जहाँ पर x है, वहाँ पर 3 बटे 2x रख दिया जहाँ पर y है, वहाँ पर 1 रख दिया अब देखो ये अंदर सभी क्या गात 3 होगा तो ये होगा 3 की गात 3, बटे 2 की गात 3 और x की गात 3 1 की गात 3 हमारा 1 ही आएगा, 3 तिल्का 9 बटे 2x, एक का गुड़ा होगा तो वही रहेगा और bracket में 3 बटे 2x प्लस 1 अब हम क्या करेंगे 3 की गात 3, 3 तीया 9 तीया 27 बटे 2 की गात 3 यानि 2 दूनी 4 दूनी 8 x की गात 3 प्लस 1 अब इसका गुणा पहले इसमें होगा तो 9 तीया 27 x और x, x की गात 2 और बटे में दो का दो में गुड़ा होगा तो बटे में हो जाएगा दो दूनी चार अब इसका गुड़ा एक में होगा यानि वही संख्या बनी रहेगी एक में किसी भी संख्या का गुड़ा होता है तो वही संख्या रहती है ठीक है और यहीं हमारा क्या आगया अंसर आगया ठाना आसान अब आप लोगों को भी आसान लगने लगा हुआ तो अब हम लोग आगे वाला प्रसंद देखते हैं तो यहां पर हमारा आगे वाला प्रसंद दिया गया है कि X-2 बटे 3 बाई की घात 3 दिया गया है दूसरी बात माइनस का चिन है तो हमें माइनस चिन वाला यह वाली सरवसंका लगानिये ठीक है तो लिख दिए हमने सरवसंका X-Y की घात 3 बρाबर X की घात 3 ऑट 3-2 से अब यहां पर X की जगे पर X ही अब यहां बटे टिन तो वहीं लोग ळेंगे तो x minus 2 बटे 3 by की घाद 3 बराबर x यानि x की घाद 3 minus by यानि 2 बटे 3 by की घाद 3 minus 3 into x यानि x into by यानि 2 बटे 3 by और bracket में x minus by यानि 2 बटे 3 by ठीक है अब क्या करेंगे x की घाद 3 minus सब की घाद 3 होगा 2 की घाद 3 बटे 3 की घाद 3 into by की घाद 3 3 से 3 कैंसल हो गया यह अंस में है यह हर में है कितना बचा 2 x by संख्या पहले लिख लेते हैं और जो चलपर होते हैं उनको बाद में लिख लेते हैं अब x minus 2 बटे 3 by बचा ब्रैकेट में वो लिख दिया अब इसका गुणा पहले समें होगा फिर समें होगा अनसर आ जाएगा तो यह हमारा हो जाएगा x की घाद 3 minus 2 की घाद 3 2 बटे 2 बटे 3 x हमारा सिंगल है और by की घाद 2 में होगा बाई की घाद 2 और यही हमारा इधर अगर हम लिख दें x-2 बटे 3 बाई की घाद 3 तो यह हमारा आंसर आ जाएगा तो दोस्तो इस प्रिकाल से आपने देखा कि यह प्रस्ट नंबर हमारा छट्वा कम्प्लीट होता है आयोब की आप लोग समझ गया होंगे बहुत आसान प्रस्ण है केवल हमें सरुसम्का आनी चाहिए तो अब हम लोग चलते हैं इसके अगले प्रस्ण या वैसे तो बहुत आसान है 99 का 99 में हमें तीन बार गुड़ा करना है जो भी आएगा वही हमारा आंसर हो जाएगा लेकिन इसमें सरुसम्काओं का प्रियोग करना है तो इसलिए हम लोग सरुसम्काओं का प्रियोग करते हुए इसका मान निकालेंगे ठीक है तो सबसे पहले ह हम लोग लिख लेते हैं कौन सी सर्वसंखा प्रियोग करेंगे तो यह वाली सर्वसंखा प्रियोग करेंगे पहला प्रस्नायर 99 की घात 3 तो 99 को हम लिखेंगे 100-1 उसके 99 के पास की वो संख्या जो 0 के डिजिट में हो ठीक है तो वो 100 आएगी हमारी तो अब 100-1 की घात 3 हो गया अब यहां पर हमें कौन से सर्वसंखा लगेगी सर्वसंखा x-2 की घात 3 बराबर x की घात 3-3x-2 से तो यहाँ पर x की जगह पर कितना है 100 और by की जगह पर 1 तो x बराबर 100 by बराबर 1 रखने पर तो जहाँ पर x है वहाँ पर हम रख देंगे 100 जहाँ पर by है वहाँ पर रख देंगे 1 तो 100-1 की घाथ 3 बराबर x यानि 100 की घाथ 3 minus by यानि 1 की घाथ 3 माइनस 3 इन्टू x यानी 100 इन्टू by यानी 1 और ब्रेकेट में 100-1 100 की गात 3, 1 की गात 3 हमारा हो जाएगा 1 और यह 2 0 है, 3 गात यानी 6 0 हो जाएगे, ठीक है? माइनस 1 की गात 3 हमारा 1 रहेगा, 3 एकम 3 एकम 3 तो यह हो जाएगा 300, 100 में से गयर निन्यान दे यहाँ पर देखो 11, 12, 1, 1000, 10,000, 10,000, 10,000, 10,000, माइनस एक और 99 का 3 में गुणा कर दो तो 9, 27, 27, 297, 297, और यह जो 2 जीरो है यह इसके आगे आ जाएंगे तो 99 का गुणा हमारा 300 में हो गया 99 का हमने 3 में गुणा किया और उसके बाद 2 जीरो आगे लग दिये अब देखो 1, 2, 3, 4, 5, 6 माइनस यह दोनों माइनस के हैं यानि यह दोनों जुड़ेंगे तो यह हमारा क्या आएगा 29,701 अब 10,00, में 29,701 हमें घटा देना है तो क्या आएगा हमारा हमारे पास आएगा 10 है, 10 में से 1 जाएगा 9 बचेगा यहाँ पे 9 है, 9 में से सुन जाएगा 9 बचेगा यहाँ पे 7 है, यहाँ पे 9 आएगा 2 बचेगा यहाँ पे 9 में से 9 जाएगा सुन बचेगा और यहाँ पे 2 है, 9 होगा इधर 7 बचेगा अब जबो, 1, 2, 3, 4, 5 एक दो तीन चार पांच अब दस है दस की जगे पर एक नौ बचेगा तो यह हमारा आगए नौ लाक सतर अजार दोसो निन्यान दे और यही हमारा आंसर आ गया तो दोस्तों इसमें वैसे तो आसान नहीं है थोड़ा सा लंबा हो गया लेकिन आसान यह है कि हमें कहीं कैलकुले तो एक सो दो को हम कैसे लिखेंगे इसको हम लिखेंगे सो धन दो की घात तीन यहां पर प्लस आया इसका मतलब प्लस वाली साव समका लगेगी तो हम लिख देंगे सर्व समिकार एक्स प्लस बाई की घात तीन बराबर एक्स की घात तीन प्लस बाई की घात तीन प्लस थिर 2 x y और bracket में x plus y से यहां पर हम लिख देंगे x बराबर 100 और y बराबर कितना है यहां पर 2 लख देने पर तो जहांपे x से वहां पर 100 रखेंगे y की जीगेह पर 2 रखेंगे तो यह x plus by की घाथ 3 यानि 100 plus 2 की गात 3 बराबर X की गात 3 यानि 100 की गात 3, Y की गात 3 यानि 2 की गात 3 प्लस 3 इंटू X यानि 100 इंटू Y यानि 2, bracket में X यानि 100 प्लस Y की जगे पर 2, ठीक है, अब आगे क्या होगा, यानि 100 की गात 3, 1 की गात 3, 1 इंटू 0 है यानि 2, ठीक है, चैए 0 हो गए, 10 लाख हो गए, 2 की गात 3, 2 दूनी 4 दूनी 8, 3 एकम 3 दूनी 6, 600 हो गए, और 100 धन 2, 102 हो गए, यहां पर हमने लिख दिए 10 लाख, प्लस 8, 102 का 600 में गुड़ा होगा, तो हम इसका केवल 6 में गुड हांसे लगाए एक 6 का 0 में 0 यह 12 आ जाएंगे 6 कम 6 तो यह हो गए 612 और यह जो 2 0 है यह इसके आगे लगए ठीक है अब इन सबको हमें सिंपल सा जोड़ देना है तो यह जो है आठ एकाई में इधर जुड़ जाएगा फिर 0 फिर 2 फिर 1 फिर 6 एक 2 3 4 5 एक 2 3 4 5 अब यह बचा आसान लगने लगा होगा आपको उम्मीद करते हैं और इसी के साथ हमारा यह प्रस्ण भी कंप्लीट होता है और अब हम लोग इसके अंतिम प्रस्ण पर देखते हैं 998 की घाती और इसके बाद हमें एक होम भर्क में देंगे आपको घर पे करने के लिए तो इसका डिजिट थोड़ा सा बड़ा है 998 अब यह बताओ 998 के पास ऐसी कौन सी संख्या है जिसमें जीनों डिजिट आती हूँ यानि यह हमारी है 1000 1000-2 की घात 3 ठीक है अब इसमें हमें कौन सी सर्वसंका लगेगी माइनस चिन है तो माइनस वाली सर्वसंका लगेगी ठीक है लिख देते है सर्वसंका एकस माइनस बाई की घात 3 बरावर एकस की घात 3 माइनस बाई की घात 3 माइनस 3 एकस बाई ब्रेकेट में एकस माइनस बाई बार-बार हम इसको इसलिए बोल के लिखते हैं कि जिससे आप अगर पूरा वीडियो देखेंगे तो आपको देखने में ही यह सरुसम्खाएं दोनों याद हो जाएंगी तो यहां पर x की जगह पर हम रखेंगे 1000 और by की जगह पर 2 रखने पर दो रख देते हैं क्या आएगा 1000-2 की घात 3 बराबर x की घात 3 यानि 1000 की घात 3 माइनस by की घात 3 यानि 2 की घात 3 माइनस 3 into x यानि 1000 into by यानि 2 bracket में x माइनस by यानि 1000 माइनस 2 अब यहां पर 1 की घात 3 1 होगा और ये 3 जीजों है गात 3 है तो 3, 3 है 9 0 हो जाएंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 माइनस 2 की गात 3, 2 दूनी 4, दूनी 8 ठीक है अब 3 दूनी 6, एक हम 6 और ये 3 0 हो गई 6,000 और 1000 में से 2 गट गए 998 पहला काम अब हम ये करेंगे यहां पर कि इसका 6 का इसमें गुणा करेंगे तो 6, 8, 48, 8, हासिल लगा 4, 6, 9, 4, 58, हासिल लगा 5 6, 9, 4, 5, 59, इतना आगे है गुणा अब ये जो 3 0 है ये इसके आगे लगा देगे ठीक है अब हम ये दोनों माइनस के हैं तो ये दोनों जुड़ जाएंगे तो 8 आगे जुड़ जाएगा, 8, बाकि ये दोनों 0, फिर 8, फिर 8, फिर 9, फिर 5, माइनस इदर 1 और ये 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0 अब इन दोनों को घटा देंगे कितना आएगा देखो, इदर हासिल लेंगे पहले तो 10 में से 8 गए 2 बचे, अब इदर हासिल लेंगे तो यहां पर बचेंगे 9, 9 में से 0 गए, 9, 9 में से 8 गए, 1, 9 में से 9 गए, 0, 9 में से 5 गए, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, अब यहां पर 100 बचेंगे, लेकिन एक उदार ले लिया था ना तो 100 का कितना बचेगा 9, 9 ठीक है, तो यह हमारा आंसर आ गया, उम्मीद करते हैं आप लोग इसको समझ गए होगे, हम इसमें आपको दे रहे हैं कि दो प्रस्न आप करना गर पे, पहला है 98 की घात 3, इसको आप लोगों को करके बताना है, और दूसरा है 101 की घात 3, और इन दोनों प्रस्नों के आंसर अपने नाम के साथ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हम तक अवस बेजना, तो दोस्तों अगले प्रस्न आणि प्रस्न नंबर 8 पर, तो बच्चों यहां पर आठवा प्रस्न नमारा दिया गया है कि निम लिखित में से प्रतिय का गुड़न खंड कीजिए, तो यहां पर हमें गुड़न खंड करने हैं, और यह दिया गया है, अब इसमें आपको सीधा सा यह और जैसे नीचे वाला प्रस्न लिखा हुआ है, इसमें कुछ माइनस भी है, इसका मतलब नीचे वाली सरवसंगा लगेगी, तो सबसे पहले मूपर वाला देखते हैं, तो देखो इसमें 8, किसकी गात 3 होगा, 2 की गात 3, तो यह होगा 2, 2 की गात 3, A की गात 3, प्लस B की गा बनेगा, 18 हो गया, इंटू 2 A होगा, A वाला इंटू B होगा, बस इतना होगा, ब्रैकेट में यही 2 A प्लस B होगा, ठीक है, तो अब जो भाई यहां पे क्या होगा, इसको एक बार फिर से देख लो, यह हो जाएगा हमारा 2 A की पावर 3, यह हो जाएगा B की पावर 3, यह हो देखो, क्या यह, इसका हम गुड़ा करेंगे, तो यही आएगा, तो 3 दूनी 6 A B, 6 A B यहां से common आया, तो यहां पे 6 दूनी 12 A बचा, और यह यहां से 1 B बचा, इसका मितलब जो हमने यह लिखा है, वही लिखा है, इसको हमने केवल सूत्र के रूप में, यानि सर उसमिका क रूप में लिख दिया है, ठीक है, तो यह सीधा साब हो जाएगा, इस सर उसमिका से 2 A प्लस B की घात 3, और यही हमारा answer हो जाएगा, अगर थोड़ा सा और लिखो, तो 2 A प्लस B, 2 A प्लस B, 2 A प्लस B, 3 बार लिख दो, क्योंकि यह इसका 3 घात आ जाए, ठीक है, यह हमारा answer आ गया, अगर थोड़ा समझ में नहीं आया कहीं पर, तो हम लोग अभी इसको करेंगे, इसमें और अच्छे से समझेंगे, ठीक है, तो देखते हैं, यहां पर क्या करेंगे, सबसे पहले, 8 किसकी घात 2 होगा, 2, तो यह 2 A की घात 3 हो गया, माइनस B की घात 3, यहां common क्या यहां common आ रहा है, यहां common आ रहा है, 6 A B, माइनस 6 A B, दोनों जगए से common ले लेंगे, तो यहां पर minus common आ गया, तो चिन बदल जाएगा, प्लस हो जाएगा, प्लस लगाओ या ना लगाओ, 6 दूनी बारत 2, A common आ गया, A की बचा 2 है, यहां पर minus चूंकि common आ गया, तो यह चि 2 A की घाद 3, minus B की घाद 3, minus, इसको भी हम इसी रूप में लगने के सूत्र की रूप में, 3 into 2 A into B, और यह हो जाएगा हमारा 2 A minus B, तो यह रगो, 3 दूनी 6 A B, और यह वही लिखाए जो उपर था, तो यह हमारा सूत्र सीधा सा बन जाएगा, A minus B की घाद 3, यहां इसको हम ल 2 A minus B, 2 A minus B, और 2 A minus B, और यह हमारा आंसर आजाएगा, इन दोनों में सिर्फ चिन का अंतर था, और दोनों सरुसमका है, पहले वाले में ऊपर वाली सरुसमका, नीचे वाले में माइनस वाली लगी, तो उम्मीद करते हैं, आप लोग इन दोनों प्रस्नों को बहुत 225 A की गात 3 minus 135 A plus 225 A की गात 2, कुछ भी दिमाग नहीं लगाना, केवल इन दो संख्याओं को देखना है, इसके आदार पर पूरा लिख देना है, कैसे, देखो इदर, 27 होगा हमारा 3 की गात 3, 125 होता है 5 की गात 3, और A की गात 3, तो 5 A पूरे की गात 3, माइनस आगे है, इसक ब्रेकेट में 3 minus 5 A, यही तो सूत होता है, 3 A भी ब्रेकेट में A minus B, अब सिर्फ यहां पर यह देख लो, इसका गुणा करके, कि यहीं हमारा आ रहा है कि नहीं आ रहा है, जैसे 3 तीया 9, 9 पना 45, ठीक है, तो 45 A यहां से आया, 45 का 3 में गुणा करेंगे, 135 ठीक है, अब 45 का 5 में गुणा करेंगे, तो 45 ठीक है, 25 की 5 ठीक है लगा दो, 5 को 20 और 22, 25 A की घाट दो, minus minus plus हो गया, इसका मतलब जो हमने यह लिखा है, वही यह लिखा है, केवल अंतर यह हो गया, कि इसको हमने सर्वसमिका के रूप में लिख दिया, तो यह हमारा सीधा सा सूत हो गया, क्या एक ब्रैकेट में, 3 minus 5 A, और 3 minus 5 A इसको 3 बार लिख दिया, आंसर आ गया, आगे वाला देखो, बहुत सिंपल, minus 3 में लगा है, 64 किसकी घाट 3 होता है, 4 चोको, 16 चोको, 64, 4 की घाट 3, तो 4 A की घाट 3, minus 27, 3 की घाट 3 होता है, 3 B की घाट 3, बस, अब आगे का देखना है नही इसी को देख के कर देना है, minus 3 into 4 A into 3 B, ब्रैकेट में 4 A minus 3 B, अब इसका गुणा करके देख लेते हैं, 3 चोको, 12, 12, 36, 36 चोको, 144 ठीक है, 36 तिया, 108, 6, 38, 3 तिया, 9, 10, इसका मतलब जो मैंने लिखा है, वो सही लिखा हुआ है, तो अब सीधा सा सूत लगा दो, 4 A minus 3 B की घात 3, और ये हमारा अंसर आ गया, बहुत आसान है, दो लाइन का, बस आपको थोड़ा सा समझ लेना है, कि सर्व समका हमें किस तरीके से लगानी है, इसको भी अगर हम लोग थोड़ा सा लिखे है, 4 A minus 3 B, 4 A minus 3 B, और 4 A minus 3 B, तो दोस्तों ये था प्रस्न और इसका आंसर बहुत आसान प्रस्न है, बस थोड़ा सा आपको सर्व समका को देख लेना है, किस तरीके से लगेगी, और बड़ा आसानी से हो जाएगा, तो अब हम लोग इस प्रस्न के अंतिम प्रस्न पर चलते हैं, यहाँ पे कुछ संख्या है, अंस बटे हमें दी गई हैं, लेक चैन चत्य सांसर लगा 3, चैन तिया 18, 18, 18, 21, तो यह 216, यानि 6 की गात 3 होगा 216, यह हमें पता चल गया है, तो एक बटे 6 और पूरे की गात 3, अब हमें यह पता चल गया है, किस की गात 3 है, अब आगे का हमें कुछ नहीं देखना, बस सूत क्या होता है, एक की गात 3 माइ से एक बटे 6, अब इसको अगर हम हल का के देखेंगे, तो यहीं आएगा, क्यों? 3 से काट देंगे, 3 दू निच्छ, बटे में 2 आगया, 3 कर, 3 ती आ, 9 बटे, 2 P और P, P की गात 2 आगया, इसी तरीके से इधार अगर करेंगे, तो यह 3 दू निच्छ, यह भी 3 कट जाएगा नीचे बटे में 4 आजाएगा, एक P आजाएगा, ठीक है, तो इसका मतलब जो हमारा दिया गया है, वो बिल्कुल सही हमने लिखा है, और यह आ रहा है, बस सिर्फ अंतर इतना है कि हमने इसको सरुसम्का के रूप में लिख दिया, तो भीया लगा दोसुत, तो क्या आएग ब्रेकट में 3P-1 upon 6, दूसरे ब्रेकट में 3P-1 upon 6, तीसरे ब्रेकट में और यह हमारा आंसर है, तो दोस्तों यह थी आज की क्लास, I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा, समझ में आ रहे होंगे, तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं कल फिर एक नई वीडियो के साथ और इसके आगे के प्रस्नों को करेंगे, हाँ, होमबर्क में जो हमने 2 प्रस्न दिये हैं, उनको आप लोग करके, आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके, हम तक और से पहुंचा है, तो दोस्तों मिलते हैं कल फिर एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए, नमस्कार करेंगरा जिए